नमस्कार, आपके साथ मैं हूं तृप्ति विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं NEWS TIMES CHAIBASA. इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। चलिए नजर डालते हैं आज की जिले की खबरों पर। जिला परिषद की बैठक में आज कई सदस्यों ने कई मुद्दों को लेकर आपत्ति जताई, जिसके कारण बैठक को कुछ देर तक स्थगित करना पड़ा। कई सदस्यों ने जनहित से जुड़े मामलों को लेकर बात उठाई और हंगामा होता रहा। जिला परिषद की अध्यक्ष लक्ष्मी सुरेन की अध्यक्षता में आज एक विशेष बैठक बुलाई गई थी, जिसमें कार्यपालक पदाधिकारी संदीप बख्शी और उपाध्यक्ष रंजीत यादव के अलावा अन्य सदस्य शामिल हुए थे। बैठक शुरू होने के कुछ देर बाद चाईबासा की जिला परिषद सदस्य लालमुनि पूर्ति ने ग्रामीण क्षेत्रों में बनने वाले मकान का नक्शा पास होने में हो रही समस्या का मामला उठाया, जिस पर काफी देर तक बहसबाजी होती रही। समय से नक्शा नहीं पास होने के कारण लोगों को मकान बनाने में परेशानी हो रही है।
आवाज को बोलने के लिए अब सदन में आप हमको रोक रहे हैं तो पर यहाँ बैठ कर क्या करें?
नेक्स्ट हम लोग चलेंगे। चर्चा हो चुकी है। आप कृपया आप स्थान ग्रहण कीजिए।
सरकार आपकी वहाँ पर राज्य में बनी है तो आप वहाँ पर सरकार को ये पास करना मत दीजिए।
कृपया आप अपना स्थान ग्रहण कीजिए।
जो नक्शा जो ग्रामीण क्षेत्र में घर बनाने के लिए जो पास हो रहा है इसको एकदम रद्द करें कि हमारे ग्रामीण क्षेत्र के लोग परेशान हो रहे हैं।
रद्द नहीं करेगी, जो भी नियम नियम है नियम के हिसाब से काम हो रहा है।
आप बोल रहे कि नक्शा बिना नक्शा का ये है, ये चीज क्यों हो रहा है? नहीं होना चाहिए।
इसी बीच झिकपानी के जिला परिषद सदस्य जॉन मिरन मुंडा ने पेयजल की समस्या को सदन के सामने रखा। उन्होंने कहा कि एक सप्ताह पहले उन्होंने इस प्रस्ताव को एजेंडा में शामिल करने के लिए पत्र सौंपा था, लेकिन आज की बैठक में उसे शामिल नहीं किया गया। इस पर अध्यक्ष की ओर से जवाब दिया गया कि बैठक के बाद शामिल कर लिया जाएगा। इसी बात पर दोनों तरफ से गर्मा गर्मी चलती रही और आखिरकार अध्यक्ष ने बैठक को कुछ देर के लिए स्थगित कर दिया। सदन में सदस्यों की बातों को नजरअंदाज करने को लेकर जिला परिषद सदस्य जॉन मिरन मुंडा, माधव चंद्र कुंकल और मानसिंह तिरिया बाहर निकल आए और ग्रामीणों द्वारा किए जा रहे प्रदर्शन में शामिल हो गए।
क्यों नहीं जोड़ा गया मैडम? मेरा कहने की है, एक सप्ताह पहले आपको दिया गया है, उसको जोड़ देते हैं तो हम चुपचाप रहते हैं।
अन्य में तो है, अन्य में बहुत सारा मुद्दा है।
नहीं है, इतना समय भी नहीं लगता। आप अपना ऑपरेटर को बोल दीजिए कि जो टाइप करके जोड़ देगा इसको,
हम लोग चर्चा करेंगे, उसको जोड़ेंगे भी। आप शांति होके आप अपना स्थान में बैठ जाइए।
इसको जोड़, जुड़वा दीजिए मैडम।
अभी चलने दीजिए, आगे होगा, टाइम है अभी ना।
इसको जुड़वा रहे हैं। नहीं नहीं, पूरा चल रहा है, क्या चल सबसे पहले तो यह है कि हम एक सप्ताह पहले अध्यक्ष मैडम को हम आ, आ, कुछ बिंदुओं पर प्रस्ताव दिए थे जिसको चर्चा करना था।
अरे अन्न अन्य में और
सबसे पहले चर्चा यह है कि पांचवा अनुसूची को लागू कराना है, पेशा कानून समता जजमेंट को लागू कराना है, जिसके तहत चुनाव हुआ है। इसके अलावा डीएमएफटी फंड में जो लूट हुआ है, जिससे जलमीनार बना है, लाखों करोड़ों खर्च हुआ है, आज गांव-गांव पीने के लिए लोग तरस गए हैं। तो मेरा कहना है कि अगर ये चर्चा को लोग अगर एजेंडा पर रखता कि भाई ये भी आपका एजेंडा है जिस पर हम लोग को चर्चा करना है, तो इन्होंने एजेंडा पर रखा नहीं। हमने एक ही बात रखा कि इसको अपने एजेंडा में क्यों नहीं रखा है, और इसी पर जो है बैठक को स्थगित कर दिया है। हम उनको बार बार बोल रहे हैं कि अगर आप एजेंडा में नहीं रखे तो हम ज़मीन पर बैठ जाएंगे। तो मैडम बोलती बैठ जाओ, तो फिर बोलते बाहर चल जाओ। तो इन लोगों का ये हैसियत हो गया कि बाहर चल जाओ। तो हम लोग जनता आया हुआ है, बाहर देख लीजिए कितने पीने का पानी, तो आपका बिजली बिल को लेकर के लोग परेशान है। तो ऐसी स्थिति पर हम लोग सदन पर नहीं बैठ करके जनता के बीच बैठेंगे और हम लोग बता देना चाहते हैं कि यहाँ पर ठेकेदारी के लिए बैठक होता है, कमीशन खोरी के लिए बैठक होता है। चलो जितना भी जिला परिषद से योजना चला गया है, सारा योजना लूट का अड्डा बना हुआ है। इसीलिए हम लोग जो है ये जिला परिषद को लूट का अड्डा, कमीशन खोरी और ठेकेदारी में नहीं हम लोग बदलना चाहते हैं। हम लोग चाहते हैं कि सरकार अगर पंचायत चुनाव कराया है तो गांव का सरकार, गांव का राज होगा, गांव में विकास होगा, ना कि शहर में और ठेकेदार और अफसर का विकास होगा। हम लोग इसी के लिए अगर बैठक को स्थगित किया है तो हम लोग बाहर में बैठे हैं, बाहर में बैठ करके हम लोग मांग पत्र देंगे और बोलेंगे अगली बार का बैठक में हम लोग तीनों प्रखंड से हजारों हजार का संख्या पर हम लोग यहाँ घुसेंगे कि भाई जिला परिषद आप लोग क्या चीज़ के लिए रखे हैं। पिछला दस साल तो पार हो गया, पिछला दस साल में क्या दिया हमको बता दे, पिछला दस साल में क्या दिया तो आपको हम गिन के बता देंगे। शौचालय में लूट हुआ है, कोई हक नहीं रहा है। उसके बाद से जो आपका जल मीनार है, लाखों करोड़ खर्चा हुआ है, लेकिन क्या मिला, पानी एक बूंद नहीं मिल रहा है, ठेकेदार नहीं है, रिपेयर नहीं हो रहा है। तो ऐसे स्थिति पर हम लोग विरोध करेंगे।
कुछ देर बाद बैठक फिर शुरू हुई, जिसमें पेयजल की समस्या का मुद्दा छाया रहा। खराब पड़े चापाकलों को कैसे ठीक किया जाएगा, यह सवाल सदस्यों ने उठाया। इस पर कार्यपालक पदाधिकारी ने कोई समाधान निकालने का आश्वासन दिया। सदस्यों ने ग्रीन कार्ड पर चावल का वितरण नहीं होने का मामला भी उठाया। कहा कि ग्रीन कार्ड पर प्रति व्यक्ति पाँच किलो चावल मिलना है, लेकिन यह जब से शुरू हुआ है तब से अब तक तीन चार बार ही चावल मिला है। बैठक के दौरान अध्यक्ष लक्ष्मी सुरेन इस बात को बार बार दोहराती रही कि जिस सदस्य को कोई बात रखनी है वह लिखित में दे। इस पर कई सदस्यों ने भी आपत्ति जताई। उन्होंने कहा कि जब बात को सदन में रखा जाता है तो फिर लिखित मांगने की क्या जरूरत है, उनकी बात को प्रोसीडिंग में शामिल किया जाए।
नहीं नहीं बाहर निकाल रहे हैं।
भाई को कम से कम चलने दिया जाए, ठीक है।
आप बैठ सकते हैं।
हम बैठेंगे ही।
इधर डीएमएफटी फंड में भ्रष्टाचार, पेयजल समस्या और फर्जी बिजली बिल के विरोध में ग्रामीणों ने शहर में रैली निकाली और जिला परिषद कार्यालय के सामने धरना दिया। इसमें जिला परिषद सदस्य जॉन मिरन मुंडा, माधव चंद्र कुंकल और मानसिंह तिरिया भी शामिल हुए। धरना कार्यक्रम को संबोधित करते हुए जॉन मिरन मुंडा ने जिला परिषद की कार्यशैली पर सवाल खड़ा किया।
लोकतंत्र में जनता का द्वारा चुना गया जनप्रतिनिधि सर्वोच्च होता है। इस देश को विकास करने के लिए यह पहला सीढ़ी है। और अभी हम लोग बात रख रहे हैं तो अध्यक्ष मैडम बोलता है कि बाहर में बैठ जा। इतना बड़ा गवर्नर हो गया है कि राष्ट्रपति हो गया है, बाहर में बैठ जा। हम सिर्फ चर्चा के लिए एक पॉइंट रखे तो उसको चर्चा में रख ले, एजेंडा में नहीं रख सकता है। क्या चीज का जिला परिषद बना है? साथियों, हम कहना चाहते हैं, आज हम लोग यहाँ जितने लोग आए हुए हैं, हम लोग गांव-गांव में बिजली, फर्जी बिजली को लेकर के परेशान हैं। परेशान है कि नहीं है बताइए? किसी को दस हजार, किसी को बीस हजार, बिना मीटर का बिजली आता है, बिजली बिल बिना जलाए बिजली बिल आता है। इसका समस्या को कौन सुनेगा बताइए? कौन सुनेगा? अगर सदन नहीं सुनेगा तो कौन सुनेगा? उसके बाद गांव-गांव में पीने का पानी का तकलीफ है कि नहीं कजी बीमार? लेकिन, लेकिन अंदर में बैठा हुआ एक अध्यक्ष लक्ष्मी सोरेन पैसों का खरीद बिक्री करके अध्यक्ष का कुर्सी खरीद लिया जाता है और जनता का समस्या के लिए किसी के पास जो है ना जिम्मेवारी नहीं है, क्योंकि अभी कमीशन लेना है तीन परसेंट हर योजना में, और तीन परसेंट कमीशन लेना है, अफसर लोगों को बारह परसेंट लेना है और बाकी मेंबर लोगों को दो परसेंट तीन परसेंट लेना है। जनता जाए भाड़ में। लेकिन हम लोग लाल झंडा से जीते हुए जिला परिषद हैं, हम लोग कमीशन खोरी होने नहीं देंगे, हम लोग कमीशन खोरी होने नहीं देंगे। हम लोग आजाद।
सेंगल का मरांग बुरु बचाओ भारत यात्रा 21वें दिन मंगलवार को चाईबासा पहुंचा। यहां का नेतृत्व सेंगल के राष्ट्रीय अध्यक्ष सालखन मुर्मू और केंद्रीय संयोजक सुमित्रा मुर्मू जन जागरण और जन एकता के उद्देश्य से कर रहे हैं। मरांग बुरु बचाओ भारत यात्रा चाईबासा पहुंचने पर शहर के विभिन्न मार्गों से होते हुए पिल्लई हॉल पहुंचा। पिल्लई हॉल में सभा को संबोधित करते हुए सालखन मुर्मू ने कहा कि राज्य में खतियान लागू नहीं हो सकता है। राज्य में प्रखंड स्तरीय नियोजन नीति की जरूरत है। उन्होंने कहा कि झारखंड बने 22 वर्षों के बावजूद किसी भी सरकार ने स्थानीयता आरक्षण और नियोजन नीति को स्पष्ट रूप से परिभाषित नहीं कर पाई है। अभी भी किसी पार्टी के पास कोई ठोस नीति नहीं है, जिसके कारण शिक्षित बेरोजगारों के साथ अन्याय हो रहा है। 1932 के खतियान का लटक जाना स्वाभाविक था। झारखंड हाई कोर्ट ने भी इसे खारिज कर दिया है। अन्य राज्यों में भी खतियान आधारित स्थानीयता नीति नहीं है। उन्होंने कहा कि आबादी के अनुपात में झारखंड वार कोटा तय किया जाए, फिर प्रखंड के कोटा को उसी प्रखंड के आवेदकों से भरा जाए। यह तीन माह के भीतर लागू हो सकता है। सालखन मुर्मू ने कहा कि मरांग बुरु को जैनों के कैद से मुक्त करने और 2023 में आदिवासी के प्रकृति पूजा धर्म सरना कोड को लागू करने के लिए सेंगल 11 जनवरी से अनिश्चितकालीन रेल और सड़क जाम करने को बाध्य हैं। उन्होंने कहा कि सोरेन सरकार ने आदिवासियों के ईश्वर मरंग बुरु को जैनों के हाथ बेचने का पाप किया है। उन्होंने सरकार को जमकर आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि झूठ और भ्रष्टाचार में डूबे सोरेन परिवार के पतन के बिना आदिवासी मूलवासी का उत्थान असंभव है। पश्चिमी सिंहभूम जिले के गोइलकेरा थाना अंतर्गत हाथीबुरु जंगल में नक्सलियों के विरुद्ध सर्च अभियान के दौरान आईईडी बम ब्लास्ट होने के कारण सीआरपीएफ 60 बटालियन का जवान संजीव कुमार गंभीर रूप से जख्मी हो गया है। घायल जवान को इलाज के लिए एयरलिफ्ट कर रांची भेजा गया है। नक्सली और उग्रवादी के खिलाफ पश्चिमी सिंहभूम जिला पुलिस की ओर से लगातार सर्च अभियान चलाया जा रहा है। पुलिस का मनोबल तोड़ने के लिए नक्सली के द्वारा आईईडी बम ब्लास्ट कर जवानों का मनोबल तोड़ने का लगातार प्रयास जारी है। वर्ष 2023 में नक्सलियों ने पांच आईईडी बम ब्लास्ट कर दर्जनों जवानों को जख्मी कर दिया है। बावजूद जवानों का हौसला कम नहीं हुआ है। सर्च अभियान लगातार जारी है। नक्सली संगठन के शीर्ष नेता मिसिर बेसरा, अनमोल मोछू, चमन कांडे, अजय महतो, सागेन अंगरिया, अश्विन की गिरफ्तारी के लिए जिला पुलिस सर्च अभियान चला रही है। मंगलवार को गोइलकेरा थाना के हाथीबुरु जंगल के आसपास सर्च अभियान चलाया जा रहा था। इसी दौरान दिन के साढ़े बारह बजे आईईडी विस्फोट किया गया, जिसकी चपेट में आने से जवान संजीव कुमार जख्मी हो गए।
चाईबासा हाता मार्ग में राजनगर थाना अंतर्गत तेलाई गांव के पास सड़क दुर्घटना में चाईबासा शहर के नीमडी निवासी 31 वर्षीय मुकेश पोद्दार की मौत हो गई। चाईबासा निवासी मुकेश पोद्दार बीती रात्रि जमशेदपुर से एक कार्यक्रम में शामिल होकर वैगनार कार संख्या जे एच जीरो पाँच सी टी सात दो एक नौ से चाईबासा लौट रहे थे। चाईबासा मार्ग में राजनगर थाना अंतर्गत एन एच दो सौ बीस पर तेलाई गांव के पास रात्रि करीब 12 बजे कार पेड़ से टकरा गई, जिसमें मुकेश और विक्रम साहनी गंभीर रूप से जख्मी हो गए। वहीं कार पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया। मुकेश कार खुद चला रहे थे। दुर्घटना की सूचना स्थानीय लोगों ने पुलिस और एंबुलेंस को दी। मौके पर घायल युवकों को इलाज के लिए सीएचसी राजनगर लाया गया, जहां डॉक्टरों ने मुकेश को मृत घोषित कर दिया। पुलिस ने मंगलवार की सुबह सरायकेला में पोस्टमार्टम कराने के बाद शव को परिजनों को सौंप दिया। आज शमशान घाट चाईबासा में मुकेश का अंतिम संस्कार किया गया, जबकि विक्रम साहनी का सदर अस्पताल में इलाज चल रहा है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय दिव्यांग पेंशन योजना और स्वामी विवेकानंद निःशक्त स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत दिव्यांग शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में संतावन दिव्यांग को प्रमाण पत्र दिया गया, जिसमें ऑर्थो के सैंतीस और ईएनटी के 20 दिव्यांग शामिल थे। अंजुमन इस्लामिया के सचिव फयाज खान का अग्रिम जमानत को प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश की अदालत ने अस्वीकार कर दिया है। उनके खिलाफ 26 जनवरी को अपने निजी पिस्तौल से झंडोत्तोलन के बाद हवाई फायरिंग करने का मामला सदर थाना में दर्ज किया गया था। सदर थाना में पदस्थापित सहायक अवर निरीक्षक सुबोध कुमार सिंह ने 26 जनवरी 2023 को मामला दर्ज किया था। फयाज खान का पिस्तौल और 205 जिंदा गोली उस समय जब्त कर लिया था। दर्ज मामले में बताया गया था कि 26 जनवरी को सुबोध कुमार सिंह गश्ती पर थे। गश्ती के दौरान बड़ी बाजार उर्दू लाइब्रेरी पहुंचने पर पता चला कि यहां झंडोत्तोलन के बाद फयाज खान के द्वारा हवाई फायरिंग किया गया था। पूछताछ में घटना सत्य पाया गया। उसके बाद उसके पिस्तौल और 205 गोली जब्त किया गया और उसके खिलाफ धारा 25 एक बी के तहत मामला दर्ज किया गया था। इस मामले में जिला जज ने अग्रिम जमानत को अस्वीकार कर दिया है। आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ नई खबरों के साथ। तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। धन्यवाद।